आज हम बनाने जा रहे हैं वन कप आटे से बहुत ही बेहतरीन और टेस्टी नाश्ता। आप इसको बच्चों के tiffin में भी दे सकते हैं और बहुत ही जल्दी बनने वाला है। ना आपको इसमें आटा गूंदना है, ना बेलना है, कोई झंझट नहीं रहेगा। फटाफट से बनने वाली हमारी ये रेसिपी है। यहाँ हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। वन कप यहाँ मैंने गेहूं का आटा लिया है। आप चाहे तो इसमें मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ स्पून लाल मिर्च पाउडर, दो पिंच के करीब हल्दी पाउडर, इससे कलर काफ़ी अच्छा आता है और ये एंटीबायोटिक भी होती है। वन स्पून जीरा और वन स्पून धनिया पाउडर। नमक डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि नमक हमें जो हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे उसमें भी डालेंगे, इसलिए नमक उतना ही हमने डाल, डालना है इसमें। और थोड़ा सा ऑयल डालेंगे जिससे कि ये हमारे क्रिस्पी भी बनेंगे और सॉफ्ट सॉफ्ट भी रहेंगे। वन कप यहाँ हमने पानी लिया है, इसको सारे को हम धीरे धीरे करके डाल देंगे और अच्छे से इसका एक बैटर तैयार कर लेंगे। करीब वन कप आटे में मैंने डेढ़ कप के करीब पानी यूज किया है। अभी ये थोड़ा टाइट है तो हमें बिल्कुल ऐसा टाइट बैटर नहीं बनाना है, थोड़ा हम इसको पतला बनाएंगे। अभी इसमें हम आधा कप पानी और ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको इतना हमें इस तरह से मिक्स करना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। अच्छे से इसे चलाते जाएंगे। वैसे गेहूं के आटे में गुठलियाँ पड़ती नहीं हैं। इस तरह से अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इसका एक स्मूथ बैटर हमें तैयार कर लेना है। हल्के से इस तरह से जो भी हम इसमें थोड़ा लंग्स पड़े हुए हैं इनको हम निकाल लेंगे इस तरह से। बहुत ही कमाल की ये हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो, होएगी। आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखें और इसको बच्चों को ये काफ़ी भाती है। अभी इस तरह का हमने इसमें थोड़ा सा यहाँ हम हरा धनिया ऐड कर देंगे इसमें। अच्छे से मिक्स इस तरह का हमारा जब हम गिराए इस तरह से गिरना चाहिए। इसको हम साइड में रख देते हैं। अभी यहाँ हमने चार बॉयल आलू लिए हैं, इनको हम ग्रेट कर लेंगे। अगर आपके गर्म हो तो आप उसको ऐसे ही मैश भी कर सकते हैं। ये मेरे ठंडे हैं, रात को मैंने बॉईल करके रख लिए थे आलू, इसलिए इसको मैं ग्रेट ही करूँगी, नहीं तो गुठलियाँ रह जाती है और फिर इतने अच्छे से हमारा नाश्ता सेट नहीं हो पाएगा। चारों को हम वन बाई वन करके अच्छे से कस लेंगे। इसको हमने मोटी तरफ से ही कसना है।
अभी अच्छे से हमारे ये चारों अच्छे से हमने ग्रेट कर लिए हैं। अब इसको हम साइड में कर देते हैं। जो एक्स्ट्रा आलू हमारा लगा हुआ है उसको हम इसमें निकाल लेंगे ताकि वेस्ट ना जाए। अभी हमने यहाँ ऑयल गरम करने रख दिया था। ऑयल दो चम्मच ही लिया है हमने, ज़्यादा ऑयल हमें इसमें इस्तेमाल नहीं करना है। वन स्पून जीरा, जीरे को हल्का सा चटकने देंगे, थोड़ा सा इसको चला लेंगे और थोड़ा सा जब जीरा हमारा अच्छे से चटक जाएगा, इसका हल्का सा ही हमें चेंज करना है कलर। यहाँ हम इसको गैस को थोड़ा मीडियम रख के ही कर रहे हैं। हल्के से आप देख सकते हो जीरा चटक चुका है। तो एक प्याज को हमने बारीक चॉप कर लिया था, उसको डाल लेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा यहाँ पे लाल नहीं करना है, बस थोड़ा सा हल्का सा ही इसका कच्चापन निकालना है ताकि ये क्रंची रहे। क्रंची रहेगी तो स्टफिंग में काफ़ी टेस्ट आता है। और यहाँ हाफ स्पून के करीब हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है, इसको भी इसमें डाल देंगे ताकि इनका कच्चापन निकल जाए। थोड़ा सा ही हम इसको, इसका कलर हल्का सा ही चेंज होने देंगे प्याज का, ज़्यादा हमें इसका कलर चेंज नहीं करना है। हल्के से हिलाते रहेंगे ताकि नीचे की तरफ से हमारी ये लगे ना। दो हमने यहाँ हरी मिर्च ली थी जिसको बारीक चॉप कर लिया था, उसको भी इसी में ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हमें इसे चलाना है तो ये सारी चीज़ें हमारी अच्छे से पक जाएंगी। हल्का सा आप देख रहे हो थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो चुका है प्याज का। इतना ही हमें इसका कलर चेंज करना है, ज़्यादा नहीं, बिल्कुल लाल हम इसको नहीं करेंगे। आप देख सकते हो पहले से हल्का सा हमारा प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब यहाँ हमने जो आलू लिए थे उसको हम इसमें डाल देंगे और यहाँ पे गैस को हम मीडियम कर देंगे बिल्कुल। अच्छे से इसको मिला लेंगे नीचे तक अच्छे से, जिससे हमारी ये मिक्स हो जाए। अभी यहाँ सारे मसाले ऐड कर लेते हैं। हाफ स्पून हल्दी पाउडर और हाफ स्पून लाल मिर्च पाउडर। ये देगी मिर्च ली है मैंने क्योंकि हरी मिर्च भी ली है तो काफ़ी तीखा हो जाएगा। मिर्च आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और हाफ स्पून अमचूर पाउडर।
नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, नमक हमने आटे में भी डाला है, इसलिए नमक थोड़ा ध्यान से ही हमें इसमें ऐड करना है। थोड़ा सा इसमें हमने गरम मसाला ऐड किया है। हाफ़ स्पून के करीब गरम मसाला ऐड करेंगे इसमें और इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी आप देख सकते हो कितने अच्छे से हमारी ये स्टफिंग बनकर तैयार हो रही है। थोड़ा सा हमारे पास पनीर पड़ा था तो हम उसको भी इसमें ऐड कर देंगे। पनीर बच्चों को काफ़ी भाता है तो और एक चुटकी के करीब हम इसमें हींग डालेंगे। पनीर को मैंने अच्छे से बारीक कर लिया था, इसको इसमें डाल देंगे तो इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और पनीर बच्चों और बड़ों को सभी को काफ़ी अच्छा भाता है। अच्छे से पाँच मिनट इसको हम चलाएँगे और यहाँ फ्लेवर के लिए डालेंगे हरा धनिया पत्ता। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हो कितनी कमाल की हमारी बेहतरीन स्टफिंग तैयार हो गई है। काफ़ी अच्छे से खुशबू उठी हुई है। अभी आप देख सकते हो कमाल का कलर आया है और बहुत ही बेहतरीन हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हुई है। करीब हमें पाँच मिनट हो चुके हैं। यहाँ पे थोड़ा सा हम लास्ट में डालेंगे गरम मसाला। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है और खुशबू भी कमाल की आती है, इसलिए आधा चम्मच के करीब हमने यहाँ गरम मसाला ऐड किया है। स्टफिंग हमारी बनकर तैयार हो गई है। अभी इसको एक प्लेट में डाल लेते हैं ताकि ये ठंडी हो जाए। जिसमें हमने आलू को ग्रेट किया था उसी प्लेट में हम, हम अपनी स्टफिंग को डाल लेंगे और थोड़ा सा फैला के रख देंगे जब तक हम अपना आगे का प्रोसीजर करते हैं। अभी इसको हमने प्लेट में कर लिया है, साइड में रख देते हैं। यहाँ हमने एक तवा लिया है, इस पर हल्का सा ऑयल लगाया था। बहुत ही कम ऑयल में हम ये रेसिपी बनाने वाले हैं। एक कटोरी में हमें लेना है और इस तरह से फैला देना है। ऊपर से आप डालोगे कुछ भी आपको इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप ही ये सेट हो जाता है। और जब ये ऊपर से बिल्कुल सूख जाएगा तभी हम इसको पलटेंगे। ऑयल आपको इसमें नाम को ही लगाना है, ज़्यादा नहीं। आप देख सकते हो मैंने नाम के लिए ही ऑयल लगाया है। अच्छे से सूख चुका है, अब इसको पलट लेते हैं। इधर से भी ऐसे ही हल्के से पलट लेंगे। थोड़ा मुड़ गई और इनको हल्के हल्के से सेकते जाएँगे। गैस को यहाँ पे हमने मीडियम फ्लेम पर रखा है ताकि ये अंदर तक अच्छे से सिक जाए। अभी ये हल्का सा हम इस पर यहाँ पे हमने घी लगा दिया है हल्का सा।
बहुत ही हल्का लगाना है, बिना ऑयल के हमारा ये नाश्ता बनने वाला है। अभी साइड में जगह करके इधर भी हम एक डाल लेंगे, इतने वे पकते रहेंगे। उनको बीच बीच में थोड़ा सा हल्का सा हम पलटते रहेंगे और इसको सेट कर देते हैं। एक हमारा यहाँ पे बन जाएगा ये। छोटे छोटे से हम मिनी ही बनाने हैं, हमें ज़्यादा बड़े नहीं बनाने हैं, इसलिए एक तवे पर तीन आराम से हमारे बन जाएँगे। अभी इधर ये सिकते रहेंगे और ये सूख सी गया है। ऊपर से जब सूखा सूखा हो जाए तब हमें इसे भी पलट लेना है। इनको आप हाथों की मदद से आराम से ऐसे उठा के अल्टा पलटी कर सकते हैं। अब इसको इधर से पलट देंगे और इसमें भी हल्का सा लगा के ऑयल और इनको ऐसे प्रेस कर कर के हमें दबा दबा के करना है तैयार, ताकि ये अंदर से कच्चे ना रहे और बहुत ही टेस्टी और सुपर क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाए। ये इधर हमारा बनता रहेगा। इसको भी साइड से पलट लेंगे। तीनों को वन बाई वन करके इस तरह से हमें पलट पलट के सेक लेना है। हल्के से आप जब प्रेस करेंगे तो थोड़ा ये फूल जाएँगे और बहुत ही बेहतरीन हमारा नाश्ता ये बनकर तैयार होएगा। इस तरह से आप भी बनाएँ और फटाफट से बनने वाली हमारी ये रेसिपी है। या मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अभी आप देख सकते हो और बेल आइकन दबाना ना भूलिए, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। आप देख सकते हो अच्छे से ये फूल चुकी है और पक चुकी है, उन्हें हम निकाल लेंगे। और ये वाली है, इसमें भी हल्का सा घी स्प्रेड करके अल्टा पलटी करके हल्का सा ही हमें लगाना है। ज़्यादा बिना ऑयल के हमारा ये नाश्ता बनने वाला है और फटाक से बनने वाली रेसिपी है। इसको भी इस तरह से ही हम हल्का हल्का प्रेस करेंगे और सभी को हमने इस तरह से बना लेना है। बहुत ही बेहतरीन बनकर हमारा ये नाश्ता तैयार होता है। अभी यहाँ पे और हम जो बनाकर तैयार कर लेंगे। आप इस तरह से भी घुमा सकते हो, जैसे मैंने कटोरी घुमाई है इसके ऊपर डाल के और पीछे से प्लेन कटोरी हो। मस्त ये भी हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। इन्हीं को भी हमें इसी तरह से प्रेस करना है। सभी को वन बाई वन करके हम इस तरह से बना लेंगे।
वाह, बहुत ही कमाल का हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। आप सबको भी बहुत ही भाएगा। अभी आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट है। यहाँ मैंने सॉस लिया है और चिली सॉस हल्का सा स्प्रेड करके जो हमने स्टफिंग तैयार की थी उसको हम इसमें डाल लेंगे साइड से भर के और इसको फोल्ड कर देंगे। थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता और इस तरह से फोल्ड करके रख देंगे। सभी को वन बाय वन करके थोड़ा सा सॉस, थोड़ा सा ग्रीन चिली सॉस लिया है ये हमने। इसी तरह से सभी को हमने सेट कर देना है। अच्छे से हमने स्टफिंग इसमें भरनी है और साइड से जब हम प्रेस करेंगे, वाओ, आप देख सकते हो कितना कमाल का हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। और इसी तरह से आप भी बनाएं और एंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी मेहनत, मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।